12वीं या स्नातक किए हुए दो साल से ज़्यादा हो गए। इस बात को आप समझना कि यदि आपने बारहवीं कर ली और दो साल से आपको ज़्यादा हो गए, कहने का मतलब है कि आपने 2018 में, 2019 में, 2020 में बारहवीं क्लास कर रखी है। इसके बाद में अगर आपने एग्रीकल्चर से बीएससी की है, एग्रीकल्चर से अगर आपने बीएससी की है तो आपको पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल, तीन साल, ऐसे चार साल हो गए। अब आपने इतने दिन क्या किया कि सर हमने कुछ नहीं किया, केवल हमने तैयारियां की है। ये जो बारहवीं पास वाला बच्चा है, हो सकता है इस बच्चे ने कहीं से बीए कर रखी हो और हो सकता है दो प्रतिशत ऐसे हो जिन्होंने कोई आ, मतलब कुछ भी नहीं किया, क्योंकि 18 से लेके 24 के बीच में वो कृषि पर्यवेक्षक में उलझा रह गया। मैं भी हो सकता है ऐसा केस हो जिसने प्राइवेट कॉलेज से बीएससी की, चार साल जिसने अपने निकाल दिए, 2016, 17, 18, 19, 20 में बीएससी कंप्लीट होगी, 22 में कंप्लीट होगी और प्राइवेट से उसने डिग्री की या गवर्नमेंट से की, लेकिन फिर आगे केवल कंपटीशन की तैयारी की। अब वो बच्चा जो है फ्री हो गया है। फ्री कैसे हो गया? क्योंकि उसकी एज हो चुकी है, घर वालों की ज़रूरत है कि बच्चा जैसा तैसा करके वो हमारा बच्चा नौकरी लगना चाहिए, हमें नौकरी चाहिए, चाहे वो छोटी से छोटी भी क्यों ना हो। अब आज जिस बच्चे ने 2016 में बीएससी कर रखी है उसको मैं कहूं कि नहीं बेटा झंडे गाड़ दो, आप जो है Pre-PG की तैयारी करो, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। Pre-PG की तैयारी आपको नहीं करनी चाहिए। आप कहीं से भी अगर आपका बैठता है जुगाड़ तो आप एमएससी ऐसी जगह से कर सकते हो जहां एक साल बिना तैयारी करें, आप केवल डिग्री के हिसाब से किसी ऐसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में जा सकते हो जहां कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम नहीं देना पड़े। तो आप साइड में अगर आप पढ़ना चाहते हो और आपके पास पैसे हैं तो एमएससी कर सकते हो, बाकी आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करनी चाहिए। सर मेरे को 2016 में मैंने डिग्री की थी, लेकिन मैं जॉब करने लग गया था प्राइवेट कंपनी के अंदर क्योंकि मेरे घर की ज़रूरत थी। तो अब मुझे सर क्या करना चाहिए, जॉब पकड़ना चाहिए या तैयारी करनी चाहिए या दोनों काम को एक साथ करना चाहिए? ऐसा केस भी यहाँ बनता है। तो अब हम ये देखेंगे कि यदि आपने, अगर आप, मैं यहाँ ये मान के चल रहा हूँ एक बार कि आप ऐसे बच्चे हो जिनकी पारिवारिक दृष्टि ठीक नहीं है, पैसों की घर पे जरूरत है, नौकरी लगे नहीं लगे, एक रुपया भी घर से नहीं आएगा और आपने बीएससी 2018 में कर ली, 17 में कर ली, तो ऐसे बच्चे को अब क्या करना चाहिए? या ट्वेल्थ आपने कर ली, आपने कहीं से बीए कर रखी है तो आप आगे बीएड करो, उस बच्चे को तो मैं आगे पढ़ने का सजेशन दूंगा अगर वो कैपेबल है तो। अगर नहीं है तो अब हम यहाँ इस इस मैटर पे चलेंगे कि हमें जॉब भी करना है और पढ़ाई भी करनी है। क्या करनी है कि जॉब भी करनी है और पढ़ाई भी करनी है। तो ऐसा केस में दो तरीके के हैं कि सर मेरे पास तो पैसे खूब सारे हैं, केवल मैं नौकरी लग के दिखाना चाहता हूं, सौ बीघा जमीन पड़ी है लेकिन घर वाले चाहते हैं सरकारी बन जा बेटा, सरकारी जवाई चाहिए, तो इस जॉब को मारो गोली, इसको कुछ सोचना ही नहीं है। अगर सौ बीघा जमीन है, पैसे वैसे सब कुछ है, तो हम पूरा दिमाग केवल पढ़ाई पे लगाएंगे और नौकरी वाले पे ही और लगाएंगे। अब हम आए पढ़ाई पे, तो हम सर किसकी तैयारी करें? तो कई बच्चे ऐसे हैं जो एग्रीकल्चर से, जिन्होंने एलएसए का मान लो एलएसए का कोर्स कर रखा है, मतलब डिप्लोमा कर, कर रखा है वेटनरी से, तो आप लोग एलएसए का जो कंटेंट है वो भी पढ़े, क्योंकि इसकी वैकेंसी आने वाले टाइम के अंदर, ये मान के चलो कि आने वाले 12 महीने के अंदर मैं आगे बताने वाला हूं कौन-कौन सी वैकेंसी है जो आपकी रिपीट होने वाली है, दोबारा होने वाली है या नहीं आने वाली है। आप मान के चलो 12 महीने के अंदर एलएसए की वैकेंसी आने के पूरे चांस है। इसके अलावा हमारे हाथ में क्या है, pashuparichar अभी हमारे हाथ में है, 6000 इसके पद है लगभग, फॉर्म इसके भरे जा रहे हैं। इसका, इसको आप कैसे करेक्ट करोगे वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन हाल फिलहाल क्योंकि इन सभी बच्चों को, ये जितने भी बच्चे हैं इन सभी बच्चों को केवल नौकरी लगना है, इसलिए आगे कुछ डिस्कस नहीं करेंगे। नौकरी अपन स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास pashuparichar अवेलेबल है, तो इन बच्चों को, इस तरीके की कैटेगरी के बच्चों को आंख बंद करके pashuparichar की तैयारी करनी चाहिए और एलएसए की तैयारी करेगा। और कृषि पर्यवेक्षक मैंने वापस लिख दिया है, क्यों? क्योंकि आने वाले 12 महीने में अंत तक पूरी पॉसिबिलिटीज है कि कृषि पर्यवेक्षक की वैकेंसी भी आपकी कुछ पदों के लिए आ जाए। कितने पद होंगे, क्या होगा, कब तक चांस है, एक बाद की बात है। लेकिन क्योंकि मैं इन बच्चों को ध्यान में रखते हुए, मेरा दिमाग हाल फिलहाल ये काम कर रहे हैं कि इन बच्चों को ध्यान में रखते हुए इनको क्या करना चाहिए, तो pashuparichar की तैयारी करनी चाहिए और इनके आसपास में ये वैकेंसीज है। इसके अलावा आप लोग जो है, प-, जैसे मान लो पटवारी है, कांस्टेबल है, इन ऐसी जो अलग वैकेंसीज है जिनमें आप एलिजिबल है, उनके एक एक आधे सब्जेक्ट ही आपको एक्स्ट्रा पढ़ने होते हैं और वैसे ही pashuparichar में आप वो सब कवर कर पा रहे हो। तो ऐसे बच्चों को जनरल वैकेंसी की जो है तैयारी करनी चाहिए, उनको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए और इस कोर्स को उनको कहीं ना कहीं जो है तैयारी में अपने शामिल करना चाहिए। अब ऐसा बच्चा जो गरीब घर का है, उस बच्चे को क्या फो-, अ, क्या मेथड जो है अपनाना चाहिए, उसको eight plus eight plus eight के फॉर्मूले पे आ जाना चाहिए। उसको 8 घंटे जो है नौकरी करनी चाहिए और 8 घंटे इस बच्चे को नहाना धोना और सोना करना चाहिए और 8 घंटा बच्चे को तैयारी करनी चाहिए। अगर आप गरीब हो, आपके पास ज़्यादा पैसे नहीं है, तो मेहनत करना आपके हाथ की बात है। आप अपनी पूरी जी जान लगा दो और eight plus eight plus eight के फॉर्मूले में आप फिट हो जाओ, जो कि मैं हर बार बोलता हूं। हम कहीं पर भी आप तैयारी कर रहे हो, एक्स वाई जेड जगह, अभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, कहीं पर भी जाके ऑफलाइन आप पढ़ रहे हो और वहां जाके पैसा लगा रहे हो, जरूरी नहीं है। ऑनलाइन के अंदर वो पूरा कंटेंट मिलता है जो कि ऑफलाइन में पढ़ाया जाता है, जहां आपको बढ़िया लगे।
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप ROYAL INSTITUTE का कोर्स ज्वाइन कर लो। अगर आपने किसी बच्चे ने संस्थान से जुड़ा हुआ था, अगर वो यहाँ पढ़ा हुआ है, उसको लगता है कंटेंट में दम है और वास्तव में यहाँ बढ़िया पढ़ाया जाता है, हमारा अगर आपको लगता है लेना चाहिए तो लेना, अदरवाइज आप कहीं से भी पढ़ो एक्स वाई जेड जगह। अभी तो इतने सस्ते कोर्स मिल रहे हैं कि आप दो जगह से तीन जगह से लो तो भी शायद ज़्यादा चार्ज नहीं लग रहा है। तो मैंने आपको ये गणित बता दी, जो गरीब बच्चे हैं जिनके पास पैसा ज़्यादा नहीं है लेकिन वो नौकरी लगना चाहते हैं तो वो इस फॉर्मूले पे आए। जिनके पास पैसा अच्छा खासा है और इधर लंबा टाइम हो गया है तो वो बच्चे ये कर ले। और अगर आप बारहवीं पास है, कहीं एडमिशन नहीं लिया तो प्राइवेट बीए के लिए आप लोग बारहवीं वाले बच्चे अप्लाई कर देना। आ गई बात समझ में? आगे चलते हैं।